हेलो एब्रिवन वेलकम टू मो एकडेमी तो आमें जेमें त्यों अब्जर्व कोरी ची एबें उटेंड चाली ची कि आउ पीएसी एंड यूपीएसी भित्रेकी छी डिफरेंस रो हुनी रिसेंटली ओएस एकडेमी रो आपन जानी पार थी वे पूरा स्टेट्मेंट वाइस कोश्चन सासुची आउ सब्गुडा को पूरा पैटर्न रो हुची आपनको यूपीएसी लेवल रो तो आमें एबें मो एकडेमी रो गोटें इनिशेटिव स्टार्ट कोरी चू कि वीक पूरा प्रिवेस यूर यूपीएसी रे आसी ची फ्रॉम 1995 तू 2023 तक ठीको चीपता फ़र्स्ट मुँ कोश्चेन डा लेखो ची एन ता तोले मुँ ताकरो सोल्यूशन दे देची आमें सब्गुडा को गोटे गोटे डिसकस करी बा आउ जो गुडा को टिके टाइम शॉट आमें जस्ट ओबराली देखी बा आपड़ो पीपी ठीटा पारे जाएकि टेलीग्राम ग्रूप रो डाउनलोड कोरी पारी बे टेलीग्राम ग्रूप रो लिंक वीडियो रो देस्रिप्रिप्शन रे पाई जीबे तो चालों तू स्टार्ट कोरी बा विद्ध फर्स्ट क बाई पेस्ट अन इंसेक्स दे नैशनल फॉरेस्ट पॉलिसी ओफ नाइटीन एटीट इंकलुड्स तो एठी आपनों को चाट्टा स्टेट्मेंट देची एन पच्चाची ए सबुरू नैशनल फॉरेस्ट पॉलिसी रे को को स्टेप्स इंकलूड़ेड तो एथरो आंसर ह हुची आपनों कर डी धाट इस स्टेटमेंट वन टू आउव थ्री करेक्ट फोर नुह तो देखां तो जदी भी आपनों नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी भी सवारे पॉड ही नाहांती बाई मिस्टेक आपनों मिस्कोर जह जनती से टॉपिक तो किछी टेंशन नाया आपनो देखां तो ओप्शन्स दिख्के जानी पॉर्थिवे 1,2,3 आर इन फेबर ओफ एन अन्वाइरोनमेंटल कंजर्वेशन ठीक ची बट फोथ रे कोंगो हुची सेकोची इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स रो प्रमोशन करिवा विचिस इन नो वे अन्वाइरोनमेंट और प्रोटेक्शन ओफ एन्वाइरोनमेंट तो इडा केबे भी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी रो पाट ही पारी बनी ठीक ची तो आमर सही हिसाब रे अप्शन आश्ची दी देखां तो केबे केबे जदी आपन सॉल्व भी कोरी पाउन ना हंती ना को प्रिंसिपल एम कौन और नेशनल फॉरेस्ट फॉरेस्ट पॉलिसी रो ना इट वस तो अन्वाइरोनमेंटल स्टाबिलीटी एन्वाइंटे अफ एकलोजिकल बैलेंस इंकूलूदेंग एक्मोस्फेरिक एकुलिब्रियम विच आवाइवाइल फॉस्टेनेंस अवाइशन एनिमल एन प्लांट ठीक अची तो मुँ एटा फर्स्ट कोश्चिन टा सेत्पाई मुँ ता रो डेस्क्रिप्शन आंसर टा आपणों को टीके मने एलोंगेट कोरेगी कोहीली बट एटा पॉसीबल रही वनी इच एन एवरी कोश्चिन रो डिसकस कोरीबा पाई तो आमें जस शच स्पेसिज आर कॉल देखन तो एटा गोटे बहुत ही बेसिक डेफिनेशन टा कोश्चिन हिसाब रे पचारी देची आंसर होची की स्टोन स्पेसिज ना की स्टोन स्पेसिज इस प्ले एक्रिटिकल रोल इन मेंटेनिंग दे स्ट्रॉक्चर ऑफ एन एकोलोजिकल कम्य ठीक होची आव यारो इंपक्त इन दा कम्युनिटी इस ग्रेटर देन ओड बी एक्सपेक्टेड देखन तू या मानने होची के इटा कोव स्पेसिज जोडा तारो थिबा कम्युनिटी एकोलोजिकल कम्युनिटी रो स्ट्रॉक्चर रे बहुत ही क्रिटिकल रोल प्ले करे मने तारो वॉल्यूम पॉपुलेशन पॉच्छे कौम थाओ बाट इट प्लेज अ वेरी ग्रेट रोल इन मेंटिनिग देट इकोलोजिकल कम्युनिटी से भडी स्पेसिस को आमें कौं कोहिबा ना देयार कोड की स्टोन स्पेसिस समीती आपनो गूगल कोरी की जानी पारी एलोपेट्रिक स्पेसिस सिम्पेट्रिक स्पेसिस एन थ्रेटेन स्पेसिस जोदी ये टर्म्स भैलिड देन यारो डेफिनेशन गुडा को कौणो आपनो इथरे गूगल करी की देखी भारी वे जी बात आपने आमें नेक्स्ट कोश्चेन को Consider the following animals of India, crocodile and elephant. Which of these are endangered species? ठीको छी? तो ओडे बहुत है सिम्पल कोश्चेन, crocodile ना elephant कोटा, endangered species इंडिया रे? तो यारो आंसर हुची A, that is crocodile. Only crocodile is kept in the red book और endangered species ली. रहांटो एडा पूरुना कोश्चेन 2003 रो तो आपनो रीसेंट कोगो आइनिमल आमो रेड बुक रे, endangered species ली इस्ट रहांती, please go through that. जीबा आमें नेक्स्ट कोश्चेन को. Consider the following statements. Kyoto Protocol came into force in the year 2005. Kyoto Protocol deals primarily with the depletion of the ozone layer. Methane as a greenhouse gas is more harmful than carbon dioxide. Which of the following statements are correct? तो फस्स्या आमो को Kyoto Protocol रो लांच भी सहरे कोईची की 2005 रहलाग. तापरे कोईची की Kyoto Protocol रो मेन मोटिफ कोणो ओजन लेयर. आउ तापरे कोईची methane is more harmful than carbon dioxide. तो देखों तो यारा आंसर हबाब B, that is 1 and 3. Kyoto Protocol आसी थिला 2005 रहलाग, it is true. आउ 3 आपनो को true, that is methane is more harmful than carbon dioxide. But Kyoto Protocol depletion of ozone layers होई तो मेन तारो मोटिफ नुहां? यारो मेन मोटिफ होची, reducing the greenhouse gases. ठीको छी? Indirectly, it will protect the ozone layer depletion but the main motive of Kyoto Protocol is reducing the greenhouse gases. ठीको छी? The clean development mechanism in respect of carbon credits is one of the Kyoto Protocol mechanisms. Next statement, under the CDM, the projects handled pertain only to the NX1 countries. तो पचारी ची, which of the following are correct? तो यहरा आंसर हबा C, that is both the statements are correct. ठीको छी? तो यापाई आपणको टिक्के पढ़िवा पढ़िवा कि CDM टा कोण, क्योटो प्रोटोकल भी सरी टिके पढ़िवे आउ जो NX1 countries रोहुची, ता भी सरी भी टिके पढ़िवे. तो यापाई आपणको पूरा chronology टा पढ़िवा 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 जो ब्लोग्स रे, स्टडी मेटरियल्स भी अपलोडेड ही ची, काईडली आपण सेटा एग्जाम आगरो देखीने बैए. जिबा, आमें नेक्स्ट कोश्चिन को, the concept of carbon credit originated from which one of the following? तो ऐठराउ还是by B, Kyoto Protocol. मना रखन तो concept of carbon credit originated from Kyoto Protocol. जिबा, next question. दो तो तेर च्टेशिए स rectangular discussion some regions may be contributing to global warming. तो what possible region is this attributable? The anaerobic conditions associated with the rice cultivation causes the emission of methane Statement 2 When nitrogen based fertilizers are used, nitrous oxide is emitted तो एठीरा अंसर कौन हबो ना बोथ देखां तो Rice cultivation anaerobic conditions रहबा दुआरा Methane मौध्य एमिशन हुए Plus जो हमें fertilizers use करो से थीरे भी nitrous oxide बाहर है तो बोथ of this contribute to global warming ता पर आमें जीबा next question कू Consider the following statements Biodiversity hotspots are located only in tropical regions आव सेकेंड India has four biodiversity hotspots That is Eastern Himalayas, Western Himalayas, Western Ghats and Andaman and Nicoba Which of the following are true? एथीरे statement 1 आपनों को भूल की It is located only in tropical regions सब्बू क्लाइमेटिक रिजियन्स रो गोटे ओटे एरिया को आमें Biodiversity hotspots declare करा ही ची तो एथा भूल रहीबा आपनों करो And second statement is correct That is India has four biodiversity hotspots एबे रिसेंटली बहुत चारा एग्जाम्स रे आसुची एई होट्सपोर्ट रिलेटेड कोश्चिन तो आपनों इंडियारे को को होट्सपोर्स अच्छी आउ एबे जाहे जाहा होट्सपोर्स डिखलेर ही ची तारों minimum conditions कोणों ताको पढ़िवेग मने कोडा कोडा कांडिशन जोगूं कोटे रिजियन होट्सपोर्स डिखलेर हुए पीज गोट्सपोर्स डिखलेर हुए पीज गोट्सपोर्स डिखलेर ही ची बहुत ही इंपोर्स डिखलेर नेक्स्ट आमें जिबा A pesticide which is a chlorinated hydrocarbon is sprayed on a food crop The food chain is food crop, red, snake and hawk In this food chain, the highest concentration of the pesticide would accumulate in which one of the following देखंदो, कोश्टेन डा लेंदी करीची बट जीए पोड़ी चंती ये टोपिक टा बायो मेगनिफिकेशन सीए जानी चंती कोश्टेन इस बेरी बेरी सिम्पल सीए सिम्पली पचारीची की गोटे food chain जो दी रो हुची बायो मेगनिफिकेशन द्वारा पेस्टीसाइड रो हाइस्ट कंसेंट्रेशन कहा उपरे रोही बो किन्तो शे गोटे सिन्यारियो क्री क्लोरिनेटर हाइडरो कार्बन, फर्ट्रिलाइजर, पेस्टीसाइड शबो करी आपनको जल्स टाइम कंजूम करूची कोश्चिन डा पोढ़ी की डोरी वेनी पोढ़ी की ओप्शन्स कुजी बे आपनको बहुत इजी लागी बो बेसिक यारो होची बायो मेगनिफिकेशन सेति बाई यारो आंसर होब दी याट इस होग काहीं की ना बायो मेगनिफिकेशन लागी कंपाउंड पास हे चाले फूद चे इन्रे as a result of food index आउ concentration सबबोटो हाइस ट्रोइबो एद दे ट्रोपिक लेवल ठीको ची माने टॉप कंजूमर एठी होग होची आपनको टॉप कंजूमर से थिबाई pesticide concentration will be higher in the hawk due to bio-magnification as a result of the annual survey the National Geographic Society and an international polling from Globes can give India top rank in Green Dex 2009 score वाटेस डिक्स score तो बेसिकली से आमूगो पच्चाची Green Dex 2009 score देखाँ तो कोशिंदा 2010 रो तो सीडा तांको current affairs रहा सी थिला सी बार सो हैले भी आमें जास देखी नोबा की Green Dex score कोणो तो एथरा आंसर होची B ना it is a measure of environmentally sustainable consumer behavior in different countries ठीकोची तो Green Dex 2009 से तोड़े करेंट अफेर थिला तो important थिला एबे इडा important नूहो बट गोटे term जोदी आसीला आपनो मोने रोखी पारीवे के इडा कोण पाइं दिया हुए ना environmentally sustainable consumer behavior से थरे इंडिया टॉप करी थिला ठीकोची India is a part of the Ramsar convention and has declared many areas at Ramsar sites which of the following statements best describes as to how we should maintain these sites in the context of this convention तो बेसिकली Ramsar sites रो eligibility तारो various conditions ताव प्रेकोची नासी चीप एथ रा answer हबड दी ताट इस conserve all the sites through ecosystem approach and allow their simultaneous sustainable use ठीकोची आमेट आपरी जीबा next question आपन ठीकके Ramsar convention आपन तारो इंडिया रो जेतीगी साइट सोची ओडिसार रो जेतीगी साइट सोची कोकु डिस्टिक्टर हची जस्ट मेमराईज दाट next question what are the possible limitations of India in mitigating the global warming at present and in the immediate future तारो आंसर स्टेटमेंट आपन को देदेची तीन्टा एथरो आंसर हबो A that is 1 and 2 only थर्टा हबो नी many developed countries have already set up their polluting industries in India तो सबुगडा को रो solution रो description आपनो kindly जाएकी PPT रे पोढ़िने बे 13 consider the following which can be found in the ambient atmosphere यथिरा आंसर होची D 1, 2 and 3 मने soot b, sulfur, hexafluoride b and water vapor b तो C is a international treaty drawn at तो बहुत सेंबल जो मने सही मने chronology रा पोढ़िचोंती राइजीले आंसर करी थे बे यथिरा आंसर हबो B UN Conference on Environment and Development Rio de Janeiro रे हिथला 1992 रे तापर आमें चीबा next question regarding carbon credits which one of the following statement is not correct तो यथिरा आंसर होची D that is carbon credits are traded at a price fixed from time to time by the United Nations Environment Program यथिरा आपणों को भूल रहिवो carbon credit system was ratified with conjunction in the with the QTO protocol पूरा ठीक रहिवो carbon credits are rewarded to countries or groups that have reduced greenhouse gases यथिरा भी ठीक रहिवो आप गोल यथिरा इस सिस्टम रहिवो यथिरा इस सिस्टम रहिवो यथिरा ना तो लिमेट दा इंक्रीज आपर आपकार्बन आक्सेड एमिशन तो यथा क्योटो पूर्टोकल रे design ही थिला NX1 countries यथिरे assigned amounts नीथिले आउ सबूरा को डीटेल आपने solution रू टिक के पढ़िनेवे नेक्स चिबा Among the following states which one has the most suitable climatic condition for the cultivation of a large variety of orchids with minimum cost of production and can develop an export oriented industry in this field माने से पचाची इंडिया रे orchid production कोठी बहुला से ही पारिबा without additional cost तो ताहरो आंसर होची B यथि अरुनार्चल प्रदेश नेक्स कोच्चिन human activities in the recent past have caused the increased have caused the increased concentration of carbon dioxide in the atmosphere but a lot of it does not remain in the lower atmosphere because of यए कोची की human activity जोगू carbon dioxide बहुत बोड़ होची but carbon dioxide तोड़े बेसी टाहम पार हो है नी but a lot of it does not remain in the lower atmosphere because of आंसर होची यथि रो B the photosynthesis by phytoplankton in the oceans ठीको छी नेक्स जिबा in the context of ecosystem productivity marine upwelling zones are important as they increase the marine productivity by bringing the to marine upwelling zone इरो importance कोण से यथरे बेसीकली पाच्चाए चे यथरे आंसर होब B आंसर होब B that is two only माने nutrients to the surface because they increase the marine productivity by bringing nutrients to the surface आंसर होब B in the Antarctic region has been a cause of concern what could be the reason for the formation of this hole आंसर होब B presence of prominent polar front and stratospheric clouds and inflow of chlorofluorocarbons ताप रामे जिबा next question two important rivers one with its source in Jharkhand and known by a different name in Orissa and another with its source in Orissa merge at a place only a short distance from the coast of Bay of Bengal before flowing into the sea this is an important site of wildlife and biodiversity and a protected area which one of the following could be this तो एथर आंसर होची भीतर करनी का ना इडा ओडी सारो state रहोची and it covers an area of 650 km square in the river delta of Brahmini and Baitarani rivers ता प्रियामे जिबा next question 21 three of the following criteria have contributed to the recognition of western ghats Sri Lanka and Indo-Burma regions as hotspots or biodiversity तो which three of the above are correct criteria in this context so C80 जो जम्दे आमे first गोटे question देखी तिला hotspot related hotspot or conditions related तो ATBC सेम पचारी ची criteria क्राइटेरिया कोण hotspot declare हवा पाई तो एथी रो answer हवा C that is 1 species richness 3 endemism and 5 that is threat perception to qualify as a hotspot there is a concern over the increase in handful algal blooms in the sea waters of India what could be the causative factors for this phenomenon एथरो answer हो ची अपनो को D 1, 2 and 3 मने all of the above ना कोडो ना discharge of nutrients from the estuaries runoff from the land during the monsoon and upwelling in the seas so एई जो upwelling टा रो हुची इफ फेनोमेनेंटा काइनली Google करी की ठीके भाल से पाड़ीवे next आमे जिबा consider the following चारीटा प्रोसेस देची और कोई ची which of the above add carbon dioxide to the carbon cycle बहुत है सिंपल संकरायस भूकरी इडा बहुत है सिंपल से देडीची जो बेसिक 4-5 इनिशियल चाप्टर्स रोची अन्वायरोनमेंटरो ताकु जद्या आपन पोढ़ी थिवे एक कोशन्टा करी पारीवे एतरो आंसर होची C respiration decay of organic matter and volcanic action photosynthesis नुहा photosynthesis रे plant remove करे carbon dioxide ठीक हची मोने रोखिवे next a sandy and saline area is the natural habitat of an Indian animal species the animal has no predators in that area but its existence is threatened due to the destruction of its habitat which one of the following could be that ता एतरो आंसर अबब बी Indian wild ass Indian wild ass also known as घुरकूर in the local gujarati language is a subspecies of the onagar native of south asia तो एटा आपणों करो देखांतु तारो किछी predator नाहां थी बाट आरो habitat destroy होबा जोगूं सी एबए बहुते threatened status रे अच्छी तो next आमें जिभा biodiversity forms the basis for human existence in the following waste तो एथरो आंसरोंची D soil formation prevention of soil erosion recycling of waste and pollination of crops सबुगडा को statement एचाट्टा उडा को तरीकारे ठीक छी आपर आमें next जिभा which one of the following is not a site for in-situ method for conservation of flora B आपणों करो botanical garden ठीक छी it is not a site for in-situ method of conservation it is a method of ex-situ conservation rest all the 2004 tsunami made people realize that mangroves can serve as a reliable safety hedge against coastal calamities how do mangroves function as a safety hedge देखन दो लेंदी-लेंदी questions देची बढ़ या answer बहुत है simple answer D the mangrove trees do not get uprooted by storms and tides because of their extensive roots ठीक होची आओ जाहा सोबू उपर है reason गुडा को देची देखी वेवडा को बहुत ही vague statement गुडा को इतमे आपमोर answer होची D next आमे जीबा 29 इडा पूनी आसीला red book आओ एवो endangered species related question देखी डाटा books published by the International Union for Conservation of Nature and Natural Resources the red data books published by the International Union for Conservation of Nature and Natural Resources IUCN contain the list of red data रे कौन list थाय आमारा answer होची B only threatened plant and animal species ठीको छी next जीबा consider the following statements biodiversity is normally greater in lower latitudes as compared to higher along the mountain gradients biodiversity is normally greater in the lower latitudes as compared to the higher which is of which one of the following is correct एथरा answer होची both are correct ठीको छी biodiversity is higher in lower latitudes as compared to higher as the habitat tolerance level is very narrow greater latitude ठीको एडा बहुत ही common गोटे question next time जीबा which of the above acts have relevance to bearing on the biodiversity conservation in the country आंसर हबो एथिरो C, all of the above, Import and Export Control Act, Mining and Mineral Development Regulation Act, Customs Act and Indian Forest Act एउड़ा को सब्बू, indirectly or directly, they contribute to the biodiversity conservation of the country next time में जिबा, how does National Biodiversity Authority help in protecting the Indian agriculture तो एथिरो आंसर आपनों देखाँ दो, तो आपनों तीन्टा स्टेटमेंट देदी इची, National Biodiversity केमिधी help कोची, Indian Agriculture कूँ तो आथिरो आंसर हबो C, that is 1 and 3, ना केमिधी फर्स स्टेटमेंट आपनों कोची, फर्स चेक करे, Biopiracy कू और प्रोटेक्स ला इंदी जीनियस and traditional genetic resources, तापरे नंबर 3 हुची, application of intellectual property rights related to genetic biological resources cannot be made without the approval of NB. ए तीटा स्टेप त्वारास ये इंडियन अग्रिकल्चर कूँ प्रोटेक्ट कोरुची, तापरे आमें नेक्स जिबा, तो नेशनल ग्रीन ट्रिबूनल आग्ट 2010 वस एनक्टेड इन कॉंसोनेंस विछ उप दे फॉलोईन प्रोविजिन्स, तो नेशनल ग्रीन ट्रिबूनल भी सरे कोश्चेंट आचिया, एथिरो आंसर होची, A, one only, right to healthy environment, constructed as a part of right to life, तो right to healthy environment, इस्टेटमेंट वन, एथिरो आ इफ नेशनल वाटर मिशन इस प्रोपली औन कॉंपलेटली इंप्लीमेंटेड, हाव विल इट इपक्ट दे कांट्री, चारिटा स्टेटमेंट देची, आउसे थिरो आंसर होची, B, one and two only, नो वाटर रिक्वार्मेंट अफ कोस्टल सिटीज विज इनेडिक्वेट अल्ट इफ नेशनल वाटर मिशन ही इची, इफ नथें तो दू विद रिवर्स और दी एक्पेंसे इंकर्ड भाई फार्मर्स और तो सेथ पैंस्टेटमेंट थरियाओ फोर नूह, only one and two next time Ajiba, biomass gasification is considered to be one of the sustainable solutions to power crisis in India, in this context, which of the following statements are correct, biomass gasification correlated co-statement thick, only a, coconut shells, groundnut shells and rice husk can be used in biomass gasification, why is this phenomena a cause of concern, तो एथ रांसर हबो, a, one, two and three are the reasons कहिं की acidification of oceans is a cause of concern, now fourth that is cloud seeding and formation of clouds will be adversely affected, इडा बिलकुल बे रिजन नुह, the above three are the reasons की इडा वडे alarming situation create कोरी पारी बो, acidification of oceans, next time Ajiba, the increasing amount of carbon dioxide in the air is slowly rising the temperature of the atmosphere because it absorbs, रांसर बहुत है सिम्पल, the infrared part of the solar radiation, ठीक है छी, next time Ajiba, consider the following protected areas, बंधिपूर, भितरकर्निका, मानस, सुंदर्बंस, which of the following are declared tiger reserves, तो आंसर हब बहुत है थिरप B, one, three and four only, मने बंधिपूर, मानस and सुंदर्बंस ही डिलेर है जी, भितरकर्निका is not declared a tiger reserve, next time Ajiba, in which one of the following categories of protected areas in India, are local people not allowed to collect and use the biomass, तो कोठी, बाल स्फियर रिजर्व, नेशनल पार्क, वेटलेंड्स, डिकलेर अंदर, रमसर कन्वेशन, एन वाइललाफ संक्चूरीज, एथि भितरू, कोगो जागारे इंडिया रे, लोकल पीपल को allowed नहीं भितर को जाई, ने जो रिसोर्सेज कलेट करेवे, जमते ट्राइबल्स माने जॉंगल जाई, पत्रों कीछी, चाली आओ, फुलो फळो सबु कलेट करांती, एथि भितरू, कोट रे, समाने जाई पारी बेननी, एथि राए आंसर हाब, B, नेशनल पार्क्स, नेशनल पार्क्स आओ, जो आपणको वाइललाफ संक्चूरीज रोची, आब भितरे जो भी डिफरेंस अची, प्लीज, ताको टिक्के ध्यान से पढ़िवे, आओ, कोगो एमेंडमेंट द्वारा, नेशनल पार्क्स बनि थेला, वाइललाइफ संक्चूरीज दिकलेर ही थेला, बाइस्फियर रिजर्ब स्कूरों, से गड़ा को भी बहुत ही इंपोर्टेंट, प्लीज, ताको टिके देखिने बे, नेक्स्ट, आमेजिबा, तो एथिरा आंसर मुस्क जिखेकर, रेड पांडा, एचिएटिक वालएज, नेक्स्टामेजिवा, आमेजिबा, दि मिलेनेयुम एको सिस्मेंट मेंट पॉल्लूइबरीस स्टेग़िसेटिंगीर्ज प्रोविजियर, विशेरिवियर रीजब पांड़िस, प्रोवटीन मτιल्स इंपोर्टिस तो दीटा स्पेसेज देची तो दीटा अनिमल्स को भी सारे दीची आओ पचारी ची आपनोंको तांको भीतरे डिफेरंस कोण। दूइटा जागो आपनोंको अन्टिलोप गिंतु तांको भीतरे डिफेरंस कोण। तो एथिरू आन्सवर अन्सार हब। प्रोमोशन आ वेजिटेरियनिज्म एटा केवे में थ्री थेए पारी वहनी सेथी पाहिए फोर टा एक्टम में वहाइक पॉइंट 1 2 & 3 आर यो करेक्ट आंसर्स तेकंद सॉल्यूशन रो फॉन्ट टा अपनों टिक्के डिस्टॉर्टर लागू थी वह इथी वीडियो रे प प्राक्टिसेस कॉंटोर बंडिंग रिले क्रॉपिंग जीरो टिलेज इन कंटेक्स्ट अव ग्लोबल क्लिमेटिक चेंज विच अब अबव हैं पार्बन सीक्वेस्ट्रेशन और स्टोरेज इन दस्वाल एथ रांसर हब बी थी ओनली जीरो टिलेज मॉने रखं तो जीरो रिलेज यादवार अब गार्बन सेको स्टृशन और स्टोरेज इन दस्वाल हुए ? कर्बन सेकोस्ट्रिस इन को अब अब गार्बन स्टोरेज इस अप्रसेस अब अ स्टोरेज तृका छीटा पे जी वार्नेक्स्ट को 45 what would happen if phytoplankton of an ocean is completely destroyed for some reason the ocean as a carbon sink would be adversely affected the food chains in the ocean would be adversely affected the density of ocean water would drastically decrease the correct answer is a 1 and 2 only density of ocean water would be very common in Indian country sites some years ago are rarely seen nowadays this is attributed to the vultures have come in Indian country site they are basically reason is b a drug used by cattle owners for treating their diseased cattle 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 by the fact that the vultures have been endangered in Indian country site due to improper indiscriminate disposal of old and used computers or their parts which of the following are released into the environment is e-waste meaning e-waste jogu ko ko elements aapnao environment koo jai pollution koro chichi tharo correct ttoh aethro answer hub b meaning 1,2,3,5 and 6 only meaning aapnao koro heptacolor huye nii aapnao plutonium haapnao aapnao plutonium haapnao tkha cheta apne jiba ame next question ko with reference to food chains in ecosystems consider the following statement aethro tinta statement dehi chichi apachachichi which of the following statements are correct answer haapnao a one only a food chain illustrates the order in which a chain of organisms feed upon one another खाली 1 आपण कर ठीक हाब, 2 आउ 3 भूल नेक्स टामें जीबा इन विच अफ दे फॉलाइंग स्टेट्स इस लायन टेल्ड मेकाक फाउंड इन इट्स नेचुरल हैबिटेट शे पचाची लायन टेल्ड मेकाक गोटे बर्ड सेटा शेटा को स्टेट तार नेचुरल हैबिटेट एच राँ आंसर होब आ, 1, 2 and 3 आंधरप्रदेस होब नी, आंसर होब तमिलनाडू, केरला and करनाटका ठीक हो छी, आउ इटा, आयू सेन द्वारा, इस बर्ड इस डिकलेर अंडेंगर टाप्रे आमेजी बाँ नेक्स्ट कोश्चिन कुग विच वन अप दो फॉल्लेंग टर्म्स डिस्क्राइब्स नोट अल्ली दो फिजिकल स्पेस ओक्यूपाइड बाइन ओर्गनिजम बट अल्सो इट्स फॉंक्शनल रोल इन कॉम्मिनीटी ओफ और्गनिजम्स एथरो आंसर होब बी इकोलोजिकल निश्ट एथरो इड़ा भी आपणों कर सेई इनिशियल इंट्रोड़क्शन चाप्टर्स ओफ संकर आइस रह अच्छी तो सेथिवाई मों बारम बार कोईची से जो एन्वाइरोनमेंटल कॉन्वेंशन्स आउं इंटरनेशनल मीड्स है ची तारो हाईयार्की एंडांजर्ड आउं क्रिटिकली एंडांजर्ड स्पेसिस गुड़ाको नैशनल पार्क्स वाइल्लाइफ रिजर्स आपनों करो भैरियाज मिन्रेल्स जाहां भी आराम से स्टेटमेंट्स की ओप्शन्स को एलिमिनेट करके आपने एक्टेंड करी पारिवे तो प्लीज डू नॉट पिस आउट दो फर्स चाप्टर्स आउफ संकरायास चाट्टा ना पांस्टार चाप्टर अच्छी प्लीज प्लीज गो थू थू दाट नेक्स्ट कोश पाइडर मंकी जिये से इंडियारे मिले नी इट इस अन इन्हाबित फिफ्टी टू विच अफ दो फॉलोइंग केन बी फाउंड एज पॉलूटेंट्स इन दे ड्रिंकिंग वाटर इन सम पार्ट्स अफ इंडिया माने इंडियारे बेसिकली जो वाटर पॉलूशन होची क को को एल मिनरेल्स लागी हो जी तो एथरो आंसर हबब सी वन आर्सेनिक थ्री फ्लोराइड और फाइड यूरानियम सोर्बीटल और फॉर्माल डिहाइड एथरो आंसर हब बनी नेक्स्ट आम्मी जीबा, consider the following pairs तो आपनको किछीटा बायस्फियर डिजर्ब और एडिया नेशनल पार्क्स दीची आउ तारो लोकेशन भिशारे पचाची तो एथरो आंसर हबब ए खाली गोट्टे ही आपनों करे ठीक हो छी दाट इस नोक्रेक बायस्फियर डिजर्ब इट इस इन गारो हेल्स लोक्ता तो बराइल रेंज जो शीटा आसाम्रे तो नंबर टू भूल आउटे नाम्दफा नेशनल पार्क नाम्दफा नेशनल पार्क और डफला हिल बहुत ही अजीब अची देखों लोक्तेक लेक आमें बहुत थरा पोड़ी सारी चे तो मैंडर आसी चीब हो मनी पूर्बा टी जो नोक्रेक बायस्फियर रिजर्ब अला नेम्दफा नेशनल पार्क इटा जोद्धी भी आपनों कन्फ्यूज हो चंती बहुत जोन को इडा पार्ट अनेशल अचीब हो जोड़ी कल सक्सेशन टिर्णी जोटेशनल टिर्द करेंजे टिर्ड ग्रासी र्वालोजीक युवत एकोलोजीकल सक्सेशन टिर्ड दनाशसे नी काहिं केडा हो नी चाहिं किडा हुएिंग था आँसर दी आऊंसर C वातर लिमेट जोड़ी में सा फायल लागी सी जो लैंड टाइप रहा वेजिटेशन टाइप टाइप तो सोड़ार कंट्रोल रहा है आउसे टी ग्रासी रहाई बहा ट्री के बहा टाकू सक्सेस कर रहा है 3 के बहा टाइप टाइप लागी सा टाइप टाइप रहा है of organism is or are known as decomposer organism और organisms तो इचो फाइरस फंगिया बैक्टिरिया भी त्रू कहा को आमें decomposer को तो simple यार answer हो चे आपनों को बी only fungi और बैक्टिरिया तो फाइरस तो के में भी से decomposition जा आसा नहीं it is sometimes a carrier of disease और एक्सेक्टर बाट decomposition खाली को आरां त्यापन को पंगिया और बैक्टिरिया नेक्स्ताप महीं जिभा consider the following international agreements the international treaty on plant genetic resources for food and agriculture the united nations convention on to combat dexertification the world heritage convention which of the following which of the above has or have a bearing on the biodiversity एतर आंसर होचे D all of the three have a bearing on the biodiversity माने बायो डाइवर्सिटी रिगाडिंग ही ए अग्रिमेंट गुडा को करा है थला नेक्स्ट आम में जिबा और थावर रिलेटेड कोशेंट अर थावर भी सरे तिंटा स्टेट्मेंट देची आपचाची which of the following are correct? तो आंसर हबो एथिरो C that is statement 2 and statement 3 नेक्स्ट वन हबने it is an initiative of UNEP and US को ना अर्थावर डिकलेर ही थला World Wide Fund Fund Nature WWF द्वारा which one of the following is the correct sequence of a food chain? diatoms, crustaceans and herrings इटा आपणको आंसर हबो diatoms कोण सेवाने autotropes which prepare their own food crustaceans होचंती herbivorous plants which feed on diatoms and hedge animals which feed on crustaceans this completes the food chain ठीक हो छी? next जिबा if a wetland of international importance is brought under the Montrex record what does it imply? तो एथरो आंसर हबो आपना करो A the Montrex record is a register of wetland series on the list of wetlands of international importance where changes in ecological character have occurred are occurring or are likely to occur as a result of technological developments pollution or other human interference with reference to Bombay natural history society consider the following statements एथरो आंसर हबो C. it strives to conserve nature through action-based research, education and public awareness आउ नमबर 3 होची it organizes and conducts nature trials and camps for the general public 1. हब़नी it is not an autonomous organization under the ministry of environment and forest Bombay natural history is one of the largest non-governmental organization ठीकोची एडा कोण असे ministry अंडा आसे नी एडा आपनोड़ा largest NGO एडा तो जस्ट मौने रोकी थांतू एडा सत्तोड़ा कीची current affair रह थी भो सत्पाइं कोश्चिन डा आसी थे ला ता प्रामी जीबा next question को to global environment facility which of the following statements are correct तो एठीरो आंसर होची A it serves as a financial mechanism for convention on biological diversity and United Nations framework convention on climatic change वहने UNF consider the following pairs एभी तो कोड़ा correctly matched C असला tiger is a wildlife sanctuary आपनोंको location रह तो एठीरो आंसर हब C Dumpa tiger reserve मिजोराम रह थी ठीक आउ सरामती pig नाइका लेंड रह थी ठीक गुमती wildlife sanctuary जोटा सिदा त्रिपूरा रह थी reference to a conservation organization called Wetlands International which of the following statements are correct एठीरो आंसर हब B only two it works as the field level to develop and mobilize knowledge and use the practical experience to advocate for better policies एठा केबे form इतला 1954 रह इतला and Ramson convention was signed in 1971 next time में जिबा other than poaching what are the possible reasons for the decline in the population of Gengas river dolphins तो Gengas river dolphins रो जो decline टा हो ची यते भी तरू कोड आता रिजन रांसर C construction of dams जो गो हो ची ठीक number two increase in the population of crocodiles यह रिजन टा आपनों को रो भूल getting trapped in fishing nets ता भी आपनों को ठीक आप फोर use of synthetic fertilizers and other agricultural chemicals in the crop fields in the vicinity of rivers ठीक हो ची तो आता रांसर बसी 1, 3 and 4 crocodiles वाला रिजन टा statement भूलाँ आपनों को रहा next time में जिबा which of the following adds or add carbon dioxide to the carbon cycle on the planet आप दाखन same question आप हो तर भी आमें देखी तिले carbon cycle related संकर आई असरे भूल से बुझे ही ची तो आथिरो आणसर हब ची माने 1, 2 and 4 3 हब नी photosynthesis हब नी पूरे same option, same logic देहाँ तो question क्योंटी गोट्टे question थोरे आपनों पोड़िले से topic ता आपनों को मुंट्रे रोऊची अच्छी आपनों को further केते help कोरूची तो सेतिपेक हुँँँदी PYQs are very important next time में जीबा if you walk through countryside you will likely see some birds stalking alongside the cattle to seize the insects disturbed by their movement through grasses which one of the following are such birds देखों तो एटा आपनों कोर आइधिंक एटा OMS रो लास्टियर कोश्चिन रहाशी थी तील एटा आणसर होची common minor गोट्टी भी कोश्चन जोदी PYQ आपनोंको same to same पोड़ी जाओची ना you will realize in the exam hall आपनों केते वोड़े relaxed लागिवा कि एक कोश्चन आपोड़ी तीले same option, same statement, more तो इटा sure ठीक हबा and you will get a confidence of 10-15 minutes जो next question आपनों solve करिवे ना 10-15 minutes तक आपनोंडे confidence रही बा तो एथरो आंसर हबा आपनोंको रहा common minor next आमे जिबा with reference to eco-sensitive zones which of the following are correct तो एथरो आंसर होची D, neither one nor two तो एको-sensitive zones कोण then they are ecological important areas under Environment Protection Act 1986 around national parks and wildlife sanctuaries but consider the following आउ तेंटा statement देची which of the following are correct एथरा आंसर हबा B, 2 and 3 only फर्स्ट चर्खन तो Animal Welfare Board of India is established under the Environment Protection Act 1986 तो एडा भूल it is established in 1962 को एक्ट द्वार आना Prevention of Cruelty to Animals Act 1962 तो पर फर्स्टेटमेंट ता आपनोंको भूल रहो जी आप National Tiger Conservation Authority is a statutory body आपनोंको ठीक chaired by the Prime Minister एडा भी आमें सौमास्त जानीचो एडा भी ठीक सेट पर 2 आउट 3 माने Option B Next आमें जीबा which of the following have coral reefs आंसर हबा इथरा 1, 2 and 3 माने एंडा मने Nicobar Islands रहो अछी Gulf of Kachra अछी Gulf of Manard रहो भी अछी सुन्दर बंच रहे आपनोंको रहो coral reef ना ही सिती mangroves अची Next आमें जीबा In India the problem of soil erosion is associated with which of the following Terras cultivation और tropical climate आंसर हब बनी को स्टेरास cultivation जोगो आपनोंको soil erosion बांध हुए तो आंसर खाली deforestation Next आमें जीबा 73 The most important strategy for the conservation of biodiversity together with traditional human life is the establishment of biosphere reserve रहो definition डासी आपनोंको देदी जी तो एथरा आंसर हबो A. Biosphere Reserve Next आमें जीबा 74 The scientific view is that the increase in global temperature should not exceed 2 degree above pre-industrial level If the global temperature increases beyond 3 degree Celsius above the pre-industrial level what can be its possible impact So एचर आंसर हबो B Terrestrial biosphere tends towards a net carbon source आप्शन 2 Widespread coral mortality will occur तो आप्शन 2 Rise in temperature by 3 degree Celsius to that of pre-industrial level will lead to option 1 Now 2 3 degree रहो मैं रहो 100s of millions of people would be displaced from their homes due to sea level rise Next आमें जीबा Lichens which are capable of initiating ecological succession even on a bare rock are actually a symbiotic association of answer B algae and fungi इड़ बहुत ही सिंपल नॉर्मल बेसी कोश्चिन टा थिला ता आपरे नेक्स आमे जिबा वेच आप दा फॉल्वें आर सम इंपोर्टन पोलुटन्स रिलिस्ट बाइ स्टील इंडेस्ट्री इन इंडिया इड़ आपी गोड़ बहुत ही बेसीक कोश्चिन यारा आंसर हबो D Oxides of Sulfur, Oxides of Nitrogen, Carbon Monoxide and Carbon Dioxide इड़ गोड़ा को सब बेसीक Environment Book का पन जदी कवर कोरू चंती Pollution Chapter एक पोइंट गोड़ा को आपन क्लियर ही पारिवे नेक्स जाओचि Every year, a month-long ecologically important campaign or festival is held During which certain communities or tribes plant saplings of fruit-bearing trees Which of the following are such communities or tribes? एथर आंसर हब बी, गोण और कोर्खू एमने कौँ कर आंती? ना शोइंग सीजन रे, किछी टा fruit-bearing saplings लोगांती मास केल रे इटा गोटे tribal festival ता बड़ एंवारोनमेंट को बोहुत ही help करे Next होजी, in India, cluster bean और गोवार is traditionally used as a vegetable or animal feed But recently, the cultivation of this has assumed significance Which one of the following is correct? गोवार अफेर दखंदो, इडा 2014 रोड नियूज तो करेंट अफेर भी साबरे तो इकोशन दासी होनी इडा एमिते आसे पारे के गोवार रोड सिग्निफिकंस दा कोना फार्मेंग रे तो एथिरो आंसर होवा B The gum which of the following national parks is a climate that varies from tropical to subtropical, temperate and arctic मने एक ती चारोटी climatic conditions आपन कोशे पार्क रे मेलीबो ना नेमदफा national park जोड़ा आप में उपरे कोटे प्रिवेज गोशन रे पड़ी थी ले और उना चल प्रिदिस रे अच्छी ठीक अच्छी ता प्रियामें नेक्स्ट चीबा Bio Carbon Fund Initiative for Sustainable Forest Landscaps is managed by एथरा आंसर हवा D World Bank एटा केबे तियारी इतला ना 2004 2004 रो World Bank इपाय कार्बन फंड को उटा Public Private Sector Initiative द्वारा चल ले जन्द तो Forest Carbon Partnership Facility Which of the following statements are correct तो बोह तेल एंदे कोशिन टाइडार हो जी एथरा आंसर हो जी C 1st आओ 3rd only It is a global partnership of governments, business, civil society and indigenous people आओ It assists the countries in their red plus i.e. reducing emissions for deforestation and forest degradation plus efforts by pro-organization known as World Life International Which of the following statements are correct एथरा आंसर हो जी C It is a global partnership of conservation organizations आओ next तो ची It identifies the sites known or referred to as important bird and biodiversity areas तेको ची Concept of biodiversity hotspots originated from this organization एडा भूला पना करा आपने next question इन इंडिया In which of the following types of forests is teak a dominant tree species बोधे simple question एडा आंसर A Tropical, moist, deciduous forest A type of forestry Teak आपनों को रोड़े Dominant tree species को उठी मिले नसायाद्रीस आओ नौर्थ इस्टन पर्ट आप पनिंसुला And along the foothills of Himalayas Teak आओ साल एपनों को मिलिवों ताप्रे 84 Which one of the following is the best description of the term ecosystem? एथरा आंसर हो जी A community of organisms together with the environment in which they live ताप्रे आमेची बाइच्ट कॉस्चिन Which of the following national parks is unique in being a swamp with floating vegetation that supports a rich biodiversity? एथरा आंसर हो जी B Cable Lamjo National Park ठीक हो जी एडा हो जी को जी आपनों को मनी पूर्रे एडा काहिं की important ना only floating park in the world And an integral part of Loktat Lake IUCN and CITES Which of the following statements are correct? एथरा आंसर हो जी B 2 and 3 only एडा हो जी IUCN is not an organ of UN सचिपाई आपनों को statement 1 टा भूलरो जी आपनों को जी आपनों को correct आपने नेक्स्स आमेची बाइच्ट आमेची बाइच्ट आपनों को जी बाढ With reference to Dagong A mammal found in India Which of the following statements are correct? तो आंसर हो जी आपनों को जी It is a herbivorous marine animal ठीक आपनों कोरो आपनों 3 It is given legal protection under Schedule 1 of the Wildlife Protection Act 1972 तो एडा बोधे सेंपल आंसर हो जी आपनों जी आपनों कोरो जी आपनों जी आपनों कोरो next time Please Which one of the following is associated with the issue of control and phasing out of use of ozone-depreating substances? आपनों आंसर हो भा B Montreal Protocol इस स्वेशन से आपनों जी आपनों जी आपनों जी आपनों कोरो sustainable development मौने रोखां तू रियो सब्मेट युनाइट नेशन्स कंफरेंस और एन्वारोनमेंट और डेवलोपमेंट मौने रोखां तू UNCD और रियो सब्मेट और अर्थ सब्मेट ठीक होच यह अब इस अरे पूरा डिटेल ना मैंडेटरिया आपनों को मौने रोखी बापाई नेक्स ताम में जिबा विच अफ फॉल्विंग स्टेटमेंट रिगादिंग ग्रीन क्लाइमेट फॉंड इस और आर करेक्ट यह अच्छरो आंसर हबो ए और दखां तू खाली आंसर हबो यारो ए फॉर्स्टेटमेंट होनली इस इस इपन्ड़ इस प्रकेशने अच्छ एपॉल्विंग स्टीओ इस इस पॉल्विंग पर्णो आपनों कोर आओ यह थी नाइधर वन नाइधर तू the decomposition of human waste in the biotoilates is initiated by fungal inuculum इता भूला पना करा आओ ammonia and water vapor are the only end products in this decomposition इता भूला पना करा actually कौन हुए ना biotoilates are fitted underneath the lavatories and human waste discharge into them is acted upon by a particular kind of bacteria that converts it into carbon dioxide, methane and non-corrosive neutral water मने रोखन तो biotoilates रे कौन कौन आपना को final product हुए CO2, CH4 and non-corrosive neutral water next Ami Jeeba with reference to the Indian Renewable Energy Development Agency Limited which one of the following is true करा आंसर हो ची ची इता पूलिक लिमिते गवर्मेंट कंपनी and it is a non-banking financial company आपरे आमे Jeeba next question consider the following pairs A pair भीतरो कोडा correctly matched C only 3 Clean Development Mechanism that is Q2 protocol आपना को तेन्ट जागो point देची तेन्नी जागो आपना कोरो Q2 protocol रही चीला किन्तु जेहतु 1 now 2 रे option रे अलगा protocol देची यह पैं खाली आंसर्टा होऊ आपना कोरो 3 Clean Development Mechanism Q2 protocol Next आमे Jeeba With reference to an initiative called the Economics of Ecosystems and Biodiversity TEEB Which of the following statements are correct? यथरो आंसर होऊ बो 2 and 3 only It is not an initiative hosted by UNEP, IMF and World Economic Forum ठीक हो छी? Which of the following is or are correct? यथरो आंसर होऊ बो D Statement 1, 2 and 3 13 तेन्टा जागो ठीक होऊ कहा रिगाडिंग? UNREDD Plus program regarding ये कोश्चेंटा फोथी कोटा कोटा कोट्रोवर्शियल कोश्चेंटा Actually UNRED Plus जो सेमानों को objective होची Only 1 and 2 मने Protection of Biodiversity and Resilience of Forest Ecosystems But indirectly ये पोवर्टी भी हेल्प कोरोची रिमोव करिवा पाई सेथी पाई ये पेसी तरा आंसर को D रोखी चीब जदी जणे नॉर्मेली पोढ़ी की मोटिफ को से और्गनाइजेशन रा आंसर करिया पाई ये 1 and 2 को ही ठीक करिके आशीब सम्ताइम सेन इन दे नुज चैने जदे पाई आशीब स्टेटमेंट ये 2 को स्टेटमेंट थीक ना ये ये 1st स्टेटमेंट इस अग्लोबल अक्षन प्लान फर सुस्तेनेबल डेवलोप्मेंट अव इत ओर उजिनेट इन वर्ल्ट सब्मेंट स्टेनेबल डेवलोपमेंट हेल्ड इन जवानेस बाग 2002 इटाब भूल अजदा 21 केबे हितला ना अज सबमेट जो हितला रियो दे जनेरियो रे 1992 रे सेबे एजदा 21 बनितला तो इटाबी से इन्टनेशनल कन्वेंट रो जो डिया पर पोरिवे कोशिंता ऐसीली सॉल्फ करिभ़िभे नेक्स ताम मैं जीबा कन्सिडर था तिन्वानेस रोगाजिटमेंट अजस्टनल सोलर आचानेस वास्वानेस ओंशड दे एट नाचानेस चानेस चानेस्ट इन यालाचानेस čालीट countries of the United Nations एची भी तरो कोड है ठीक ना आंसर हब A. Only first statement 2015 रे है थिला एची लास्ट कोस्चिन With reference to the agreement at the UNFCCC meeting in Paris in 2015 Which of the following statements are correct? रेखो तो एची ना सेत्तेमेड अरो current affair रे आसी थिला बोहुत ही लेंदे statements आपनो को देची तो एची ना आंसर हब आपनो करो B B माने खाली second statement माने तो एची अग्रिमेंट aims to limit the greenhouse gas emissions so that the rise in average global temperature by the end of this century does not exceed 2 degree Celsius or even 1.5 degree Celsius above pre-industrial levels वो एची वीडियो डा रेप अप कोरुची इडा first 100 questions थिला सबू UPSC previous year questions रो next video आसी बो जोडि आउ रिमीनिंग 100 questions आमें डिस्कास करीबा आउस पूरा जेत्ती की भी environment related पोडिची UPSC रे आज तक आमें से सबू गुडाको इडीटा पाटरे आराम से कंप्लीट करीदवा PPT डा भूल्लीवे नी Telegram ग्रूप रे जाई डाउनलोड करीबे जदी आपना अल्रेडी कीछी UPSC रव प्रिवियस यर कोश्चन बुख पढ़ी सारी चनती तेब्या उसे PPT टा आपनोंको दरकार पढ़ीवाने बट जदी आपना सेंती कीछी बुख कीनी नहांती पढ़ी नहांती APPT टा आपनोंको बहुत हेल्प करीबा